जम्मू कश्मीर विधान सभा चुनाफ के लिए भारती जनता पार्टी ने अपने उम्मीद्वारों की पहली सूची जारी कर दी है इस लिस्ट में भाजपा ने 46 उम्मीद्वारों के नाम का एलान किया है पहले चरण की पंद्रा, दूसरे चरण के दस और तीसरे चरण के उननी सूमीद्वारों के नाम की घूशना की गई है अर्शिद भट राजपुरा से, जाविद एहमत कादुरी शोपिया से, मुहमद रफीक वानी अनंतनाख पस्चिम से चुनाव लड़ेंगे तो वहीं आड़ोकेट सेयद वजाहत अनंतनाख से, शगुन परिहार शकृष्टवार से और गजय सिंग राना डोटा से चुनाव लड़ेंगे इसे बीच आपको बता दे कि वनिहाल से सलीम भट, रामबन से राकेश ठाकुर और बदरवा से दिलीप सिंग परिवार चुनाव मैदान में होंगे जम्मो कश्मीर विधान सभा चुनाव के लिए बीजेपी ने अपने उमीदवारों की पहले लिस्ट जारी कर दी है इस लिस्ट में पहले चरण के लिए 15, दूसरे चरण के लिए 10, तो वहीं 3 चरण में होने वाली वोटिंग के लिए 19 सुमीदवारों के नाम का एलान किया गया है बता दे कि जम्मो कश्मीर में 3 चरणों में चुनाव होने है इस लिस्ट की खासियत ये है कि इसमें पूर्व टिप्टी सीम और जम्मो कश्मीर विधानसभा के पूर्व अध्यक्षे डॉक्टर निर्मल सिंग को टिकेट नहीं मिला है निर्मल सिंग ने 2014 में बिलावर विधानसभा सीट से जीत हासिल की थी आपको बता दे कि बीजेपी ने कश्मीर घाटी की दो सीटों से कश्मीरी पंडित को अपना उमीदवार बनाया है शंगस अनंतनाग पूर्व से वी सराफ और हबा कदल से अशोग भट को उमीदवार बनाया गया है बता दे कि जम्मू कश्मीर विधानसबा चुनाफ को लेकर रवीवार को नई दिल्ली में बीजेपी की केंदर चुनाफ समीती की बैठक भी हुई थी इस मीटिंग में प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी, गुरह मंतरी अमिच्षा और बीजेपी राष्ट्र अध्ष जेपी नडड़ा समेत कई वरिष्ट नेता भी शामिल हुए थे और इस मीटिंग में चुनावी रणनीती मुद्दो, उमीदवारों के नाम और राज्ज में पीएम मोदी की संभावित रैलियों को लेकर भी चर्चा हुई थी सूत्रों के अनिसार इस मीटिंग के बाद अटकले लगाई जा रही थी कि बीजेपी सोंबार सुभा तक कुमीदवारों के नाम का एलान कर देगी और आज ही के दिन्याने की 26 अगस 2024 को बीजेपी ने लिस्ट जारी कर दी है सूत्रों के मताबिक इस मीटिंग में तैय हुआ कि पीम नरेंदर मोदी की कश्मीर में एक से दो रैली होगी जब कि जमू में पीम मोदी आठ से दस रैलिया करेंगे बता दे कि राज्य की 90 विधानसभा सीटों पर मतदान के लिए चुनाव आयोग ने चुनाव तारिकों का एलान कर दिया है जमू कश्मीर में 18 सितंबर 25 सितंबर और 1 अक्टूबर को मतदान होगा सुरक्षा कर लेहा से समवेधन शील केंदर शासित प्रदेश में विधानसभा चुनाव तीन चुनों में कराए जाएंगे विधानसभा चुनाव के नतीज़े 4 अक्टूबर को आएंगे और पहले फेस में 24 सीटों पर तो वहीं दूसरे फेस में 26 सीट और तीसरे फेस में 40 सीटों पर मतदान किया जाएगा सीटों के बात करें तो पहले चरण में पंपोर, त्राल, पुल्वामा, राचपोरा, जौनपोरा, शोपिया, डी एचपोरा, कुलगाम, देवसर, दुरू, कोकेर नाग, अनंतनाग पश्चिम, अनंतनाग, श्री गुफ्राडा, बिच बहरा, शांगस अनंतनाग, पहलगाउं, इंदर्वाल, किष्टवार, पैडेर, नागसेनी, भद्रवा, डोडा, डोडापश्चिम, रामबन और बनिहाल की सीटों पर मत्रान होना है